दोस्तों Huawei launch करने जा रहे हैं अपना न्यू मोबाइल Huawei Y6p। तो आज ये वीडियो आप लास्ट तक देखते रहिए, इसमें मैं आपको बताऊंगा कि आपको ये Huawei Y6p किस यूजेज के लिए बाई करना चाहिए। दोस्तों जब आप ये Huawei Y6p bye करेंगे तो आपको इसके बॉक्स के ऊपर ही लिखा हुआ मिल जाएगा explore it from app gallery. अब दोस्तों ऐप गैलरी के बारे में तो मैं वीडियो के लास्ट में बात करूंगा, पहले हम इस फ़ोन की इंटरनल स्पेसिफिकेशंस के बारे में बात कर लेते हैं। दोस्तों यहाँ पे जो पाकिस्तानी मार्केट में मोबाइल लॉन्च होगा उसकी जो रैम होगी दोस्तों वो फोर जी बी होगी, जो इंटरनल स्टोरेज है वो सिक्सटी फोर जी बी होगी। अब दोस्तों यहाँ पे मेन हाईलाइट्स के बारे में हम बात कर लेते हैं। बैक साइड पे दोस्तों आपको ट्रिपल कैमरास का सेटअप मिल रहा है और फ्रंट साइड पे दोस्तों आपको सिंगल कैमरा नॉच डिस्प्ले में मिल रहा है। दोस्तों अगर हम इसके डिस्प्ले के बारे में बात करें तो आपको दोस्तों सेवन सेवन ट्वेंटी पी रेजोल्यूशन मिल रही है, जो कि ठीक बात है। इस प्राइस रेंज में ट्वेंटी थाउजेंड पाकिस्तानी प्राइस में आपको हर मोबाइल में दोस्तों मिल रही है सेवन ट्वेंटी पी की रेजोल्यूशन, जो कि ठीक बात है, इतनी ज़्यादा बुरी नहीं है दोस्तों। अब दोस्तों यहाँ पे इस फ़ोन की एक बहुत अच्छी बात मुझे लगी है कि इसमें जो आपको बैटरी मिल रही है वो दोस्तों बहुत अच्छी है। दोस्तों इस फ़ोन में जो आपको बैटरी मिल रही है वो है 5000 एम ए एच की, जो कि आपको फ्लैगशिप डिवाइसेस में ही दोस्तों मिलती है। लेकिन उसके साथ एक बुरी चीज़ ये है कि जो आपको चार्जर मिल रहा है वो है टेन वोल्ट्स का। मतलब अगर आप ज़ीरो टू हंड्रेड चार्ज करना चाहते हैं फ़ोन को तो आपको तकरीबन तीन से साढ़े तीन घंटे तक लग सकते हैं दोस्तों फ़ोन को फुल चार्ज करने में, जो कि बिल्कुल अच्छी बात नहीं है। लेकिन दोस्तों हम फिर भी इसे एडवांटेज मान लेंगे, क्योंकि एक दफ़ा ये फ़ोन जब चार्ज हो जाता है दोस्तों, एक या दो दिन आप अगर इस पर इंटरनेट यूज़ करें तो आपको दोस्तों इतनी ज़्यादा बैटरी टाइमिंग मिल सकती है। मतलब एक दफ़ा चार्ज हो गया तो दोस्तों आप काफ़ी ज़्यादा इसे यूज़ कर सकते हैं, ये एक बहुत ज़्यादा अच्छी बात है। दोस्तों अगर हम कैमरा डिटेल्स के बारे में बात करें तो जो फ्रंट साइड पे दोस्तों फ्रंट कैमरा है वो है दोस्तों एट मेगापिक्सल का। जो बैक साइड पे ट्रिपल कैमराज मिल रहे हैं वो जिसका जो रेयर कैमरा है दोस्तों थर्टीन मेगापिक्सल का, जो सेकंड कैमरा है वो फाइव मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड कैमरा। जी हाँ दोस्तों, इस प्राइस रेंज में आपको और कोई कंपनी अल्ट्रा वाइड कैमरा नहीं दे रही, लेकिन इस दफ़ा दोस्तों Huawei ने इस प्राइस रेंज में भी आपको अल्ट्रा वाइड कैमरा दे दिया है। दोस्तों लास्ट जो कैमरा है वो है टू मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर कैमरा। अब दोस्तों यहाँ पे आपको इस फ़ोन में फिंगरप्रिंट का भी ऑप्शन मिल रहा है और फ्रंट साइड पे दोस्तों आपको नॉच डिस्प्ले मिल रहा है, जो कि बहुत अच्छी बात है इस फ़ोन के लिए। इस फ़ोन का जो सिस्टम है वो बेस्ड है एंड्रॉयड टेन पे, जो कि लेटेस्ट चल रहा है। अगर आप कोई भी फ्लैगशिप डिवाइस लेते हैं तो उसमें भी दोस्तों आपको एंड्रॉयड टेन मिलता है।
और जो दोस्तों आपको कैमरा रेजोल्यूशन मिल रही है वो है 1080p, मतलब अगर आप वीडियो शूट करने के लिए लेते हैं तो आपको 1080p में आप वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं, जो कि एक बहुत ज़्यादा अच्छी बात है। अब दोस्तों मैंने आपको कहा था वीडियो के लास्ट में मैं आप बात करूंगा आपसे explore it from app gallery को लेके। अब दोस्तों जिस तरह के आपको पता है कि अब Huawei की हर डिवाइस में ऐप गैलरी आ रही है, प्ले स्टोर का ऑप्शन आपको दोस्तों देखने को नहीं मिल रहा। अब काफ़ी ज़्यादा ऐसी ऐप्स हैं जो कि आप ऐप गैलरी से डाउनलोड नहीं कर सकते, जो कि प्ले स्टोर में अवेलेबल हैं। तो उसके लिए आपको कोई भी थर्ड पार्टी या कोई ऐसा स्टोर डाउनलोड करना पड़ेगा जो आपको किसी और जगह से करना पड़ेगा, लेकिन वो चीज़ आपके फ़ोन को डैमेज भी कर सकती है। जिस तरह के आप अगर डाउनलोड करना चाहते हैं यूट्यूब, तो दोस्तों आपको गूगल में जाके किसी लोकल वेबसाइट से डाउनलोड करनी पड़ेगी, या अगर आप जेन्युइनली चलाना चाहते हैं तो आपको अपने ब्राउज़र में जाके, जिस तरह आप पीसी पे चलाते हैं किसी कंप्यूटर पे, उस तरह आपको ब्राउज़र में जाके यूट्यूब या जीमेल या कोई भी गूगल की सर्विस, जिस तरह गूगल मैप्स वगैरह चलाने पड़ेंगे। मतलब हर किस्म के गूगल की सर्विस, यूट्यूब, अपना जीमेल, कोई भी आप चलाना चाहते हैं तो आपको ब्राउज़र में दोस्तों जाके चलाना पड़ेगा। अगर आप वो फ़ोन में ऐप डाउनलोड करना चाहते हैं तो आपको थर्ड पार्टी, मतलब जो लोकली होते हैं स्टोर्स, ऐप स्टोर्स या इस तरह की आपको एप्लीकेशंस करनी पड़ेंगी कि दोस्तों जो कि बहुत बड़ा एक डिसएडवांटेज है इस फ़ोन में। मतलब अगर आप एक न्यू डिवाइस पे लेते हैं 2020 में भी, तो भी दोस्तों आपको इधर उधर से ऐप्स डाउनलोड करने पड़ेंगे। लेकिन दोस्तों यहाँ पे एक, एक अच्छी बात यह भी है कि Huawei बहुत जल्दी जल्दी ऐप गैलरी पे काम कर रहा है। मतलब शायद एक महीने या दो महीने के बाद ऐप गैलरी पे भी आपको सारे ऐप्स देखने को मिल जाएं जो कि हैं प्ले स्टोर पे, जो कि एक बहुत अच्छी बात है। और ये अंडर डेवलपमेंट है, मतलब बहुत जल्दी ये बहुत अच्छी चीज़ बन के आएगी। दोस्तों बस आज की हमारी वीडियो यहीं तक थी। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि मैं डेली ऐसी नई नई इंटरेस्टिंग वीडियो।